नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग एम्प्लॉयबिलिटी स्किल फर्स्ट ईयर का दोस्तों ये जो पांचवा चैप्टर है उसको हम लोग पढ़ेंगे। जो पांचवा चैप्टर है बेसिक इंग्लिश स्किल, ठीक, इसको हम लोग देखने वाले हैं। अब इसी में से आपके दोस्तों क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो इस समय एग्जाम चल रहा है फर्स्ट ईयर का। इसमें देखिए पहला क्वेश्चन है कि English is a which type of language, अंग्रेजी एक कौन सी भाषा है? तो देखिए दोस्तों अंग्रेजी जो है दोस्तों यह आपका कॉमन यानी कि सामान्य भाषा है। दूसरा क्वेश्चन है using internet is easy if we learn, अगर हम क्या सीख लेते हैं तो इंटरनेट का उपयोग करना आसान है। तो देखिए अगर हम लोग दोस्तों अंग्रेजी सीख लेते हैं तो इंटरनेट का यूज करना हम लोगों के लिए आसान हो जाएगा। यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन करें we can learn English by, हम अंग्रेजी किसके द्वारा सीख सकते हैं? तो देखिए दोस्तों अंग्रेजी जो हम लोग सीख सकते हैं वह रीडिंग न्यूज़पेपर, समाचार पत्र पढ़कर सीख सकते हैं। चौथा क्वेश्चन है कि Tom tries to read the name board, advertisement and poster that are in English, this help him to. Tom अंग्रेजी में लगे नाम बोर्डों, विज्ञापनों और पोस्टरों को पढ़ने की कोशिश करता है, उसे किसमें मदद मिलती है? तो उसे दोस्तों इम्प्रूव his English, अंग्रेजी सुधारने में मदद मिलती है। फोर के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है when people from different states या countries meet officially is the commonly used language to communicate with each other. जब विभिन्न राज्यों या देशों के लोग आधिकारिक तौर पर मिलते हैं तो एक दूसरे के साथ संवाद करने के लिए किस आमतौर पर किसका इस्तेमाल की जाने वाली भाषा है? तो आमतौर पर दोस्तों हम लोग ज़्यादातर अंग्रेजी कहीं पर भी यूज करते हैं, जैसे कि अपने स्टेट में, किसी स्टेट में या किसी अदर कंट्री में, तो ऑफिशियली में दोस्तों इंग्लिश ज़्यादा मान्यता रखता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, इंग्लिश। छठा क्वेश्चन है word that are used to name people, place, animal and things are. जिन शब्दों का उपयोग लोगों, स्थानों, जानवरों और चीज़ों के नाम के लिए किया जाता है वह क्या होते हैं? तो वह रहते हैं दोस्तों आपके नेमिंग वर्ड यानी कि नामकरण शब्द होते हैं। सातवां क्वेश्चन है कि naming word are also called, नामकरण शब्दों को और क्या कहा जाता है? तो देखिए नामकरण शब्दों को और हम लोग नाउन यानी कि संज्ञा कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर है bats fly during the night, in this sentence the word bat is. चमगादड़ रात में के समय उड़ते हैं, इस वाक्य में चमगादड़ शब्द क्या है? तो देखिए चमगादड़ रात में उड़ते हैं, इस वाक्य में जो चमगादड़ है दोस्तों वह आपका एक प्रकार का नेमिंग वर्ड है, तो एक नामकरण शब्द है। नौवां क्वेश्चन है Ram was asked to measure his cupboard, it was 4 feet tall, here feet mean. Ram को अपनी अलमारी मापने के लिए कहा गया, यह 4 फीट लंबा था। यहाँ पैरों का मतलब क्या है? यहाँ पर पैरों नहीं रहेगा दोस्तों, यहाँ पर है फीट का मतलब क्या है, यानी कि यह 4 फीट लंबा था तो यहाँ पर फीट का मतलब क्या है? तो यह दोस्तों आपका मेजरमेंट यानी कि माप है। फीट क्या है आपका? ये आपका माप है। ठीक, 10 नंबर क्वेश्चन है कि John was travelling by bus to his village, he noted the names of place that he could see on his journey, what are they these word called as. John bus से अपने गांव जा रहा था, उसने उस स्थान के नाम नोट किए जिन्हें वह अपनी यात्रा के दौरान देख सकता था। इन शब्दों को क्या कहा जाता है? तो इन शब्दों को दोस्तों हम लोग नेमिंग वर्ड यानी कि नामकरण शब्द कहते हैं। 11 नंबर क्वेश्चन है कि cats is an example of word. बिल्ली कौन से शब्द का उदाहरण है? तो देखिए जो बिल्ली है यह जो उदाहरण है दोस्तों आपका बहुवचन है। बिल्ली यहाँ पर कैट्स है ना, तो कैट्स यानी कि बिल्लियां, बिल्लियां क्या है? ये आपका बहुवचन है। अगर कैट भर रहता है यानी कि बिल्ली भर रहता है वह आपका सिंगुलर हो जाता, यानी कि एक वचन। 12 नंबर क्वेश्चन है कि singular naming word are used when person, place or thing is present. एक वचन नामकरण शब्दों को प्रयोग तब किया जाता है जब व्यक्ति, स्थान या वस्तु मौजूद हो। कितने हो? तो ये हो आपका एक हो। ठीक, तो अगर एक क्वांटिटी एक है, चाहे वो पर्सन हो, प्लेस हो या कोई वस्तु हो, तो वहां पर सिर्फ एक वचन का प्रयोग करते हैं, यानी कि सिंगुलर नेम वर्ड का प्रयोग करते हैं। 13 नंबर क्वेश्चन है कि plural form of child is, यानी कि बच्चे का बहुवचन रूप क्या है। ठीक, तो देखिए बच्चे का दोस्तों जो आपका बहुवचन रूप होता है वह होगा आपका चिल्ड्रेन, तो चाइल्ड का चिल्ड्रेन हो जाएगा। 14 number question, a child was working in the computer lab which had many computers, the word computers is in the which form. एक बच्चा कंप्यूटर लैब में काम कर रहा था जिसमें कई कंप्यूटर थे। कंप्यूटर शब्द किसके रूप में है? तो देखिए जो कंप्यूटर है वो दोस्तों है आपका प्लूरल यानी कि बहुवचन के रूप में है, जिसमें कई कंप्यूटर थे। कई कंप्यूटर मतलब बहुत सारे हैं, तो यहाँ पर कंप्यूटर जो शब्द है यहाँ पर प्लूरल यानी कि बहुवचन में है। 15 नंबर क्वेश्चन कि Vinay visited the dentist because he was suffering from toothache. Dentist treats our teeth problem in his sentence which is the plural word. Vinay दंत चिकित्सक के पास गया क्योंकि वह दंत दर्द से पीड़ित था।
दंत चिकित्सक हमारे दांतों की समस्याओं का इलाज करता है, इस वाक्य में बहुवचन शब्द कौन सा है? तो देखिए इसमें जो बहुवचन शब्द है वह है दांत, यानी कि टीथ हो जाएगा। 15 का यहाँ पर ए आंसर करेक्ट होगा। 16 नंबर क्वेश्चन है कि प्रोनाउंस एक्स एग्जाम्पल हो जाएगा यहाँ पर, he she her can be used in the place of, सर्वनाम उदाहरण के रूप में वह वह वह, ही लड़कों के लिए प्रयोग होगा यानी कि पुरुष के लिए, सी महिला के लिए, हर ये भी महिला के लिए है, का प्रयोग किसके स्थान पर किया जा सकता है? तो ये जो प्रयोग किया जा सकता है यह आपका नेमिंग वर्ड, नामकरण शब्द के स्थान पर प्रयोग किया जा सकता है। They is used when we want to refer to, वे शब्द का प्रयोग तब किया जाता है जब हम किसको संदर्भित करना चाहते हैं। तो देखिए दे शब्द का प्रयोग हम लोग तब करते हैं जब हम लोग जो संदर्भित करना चाहते हैं वो रहता है मेनी पीपल, कई लोगों को अगर संदर्भित करना रहे तो वहां पर हम लोग दे का प्रयोग करते हैं। The pronoun I is used for, सर्वनाम आई का प्रयोग हम लोग किसके लिए करते हैं? तो आई का प्रयोग दोस्तों हम लोग करते हैं my self, यानी कि मैं, आई मतलब होता है मैं, यानी कि my self के लिए, यानी कि खुद के लिए हम लोग आई का प्रयोग करते हैं। Ramesh is working in Chennai, likes the office environment. Ramesh Chennai में कार्यरत है, इसको कार्यालय का माहौल पसंद है। तो यह हो जाएगा दोस्तों आपका, यहाँ पर आएगा he likes the office environment. 20 number question है, Sita and I are friends, stay in Gandhi Bazaar. Sita और मैं मित्र हैं, गांधी बाजार में रहता है। यहाँ पर क्या हो जाएगा कि Sita and I are friend, यहाँ पर हो जाएगा आपका she stay in Gandhi Bazaar, ठीक, यानी कि वह गांधी बाजार में रहता है। 20 का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 21 नंबर क्वेश्चन है, action word are also called, क्रियात्मक शब्दों को और क्या कहा जाता है? तो देखिए क्रियात्मक शब्दों को हम लोग दोस्तों कहते हैं वर्ब, यानी कि क्रिया कहते हैं। अब देखिए 22 नंबर क्वेश्चन है कि verbs tell the action of the, क्रियाएं किसकी क्रिया बताती हैं? तो देखिए verb tell the action of the, यहाँ पर हो जाएगा आपका नेमिंग वर्ड, नामकरण शब्द को बताती हैं। 23 नंबर क्वेश्चन है, Kim fell from her bike yesterday, the action in the sentence is in which tense. Kim कल अपनी बाइक से गिर गई, वाक्य में क्रिया काल किसमें है? तो देखिए किम कल अपनी बाइक से गिर गई, यह जो वाक्य है दोस्तों यह आपका है पास्ट में, यानी कि अतीत में है, बीते हुए कल में। 24 नंबर क्वेश्चन है, it is going to be a sunny day tomorrow, the action in his sentence is in which tense. कल धूप वाला दिन होने वाला है, इस वाक्य में क्रिया किस काल में है? तो देखिए कल धूप होने वाला है, कल धूप वाला दिन होने वाला है, इस वाक्य में दोस्तों जो टेंस होगा, ये जो टेंस रहेगा वो आपका रहेगा फ्यूचर, यानी कि आने वाला कल, तो भविष्य हो जाएगा फ्यूचर। 25 नंबर क्वेश्चन है, Arun travels to school by bus, the action word in the sentence is. Arun bus से स्कूल जाता है, वाक्य में क्रिया शब्द क्या है? तो देखिए क्रिया शब्द है यह आपका है ट्रेवल्स, यानी कि स्कूल जा रहा है, यानी कि ट्रेवल कर रहा है, तो इसमें यही क्रिया है। 26 नंबर क्वेश्चन है, adjective are which type of word, विशेषण कौन से शब्द हैं? तो देखिए जो एडजेक्टिव होते हैं दोस्तों ये आपका डिस्क्राइबिंग यानी कि वर्णनात्मक शब्द हैं, डिस्क्राइबिंग यानी कि बताने वाले शब्द हैं। तो 26 के यहाँ पर से आंसर करेक्ट हो जाएगा। 27 नंबर क्वेश्चन है, describing word add more information to the, शब्दों का वर्णन करने से किसमें अधिक जानकारी जुड़ती है? तो वो जुड़ता है दोस्तों आपका नेमिंग वर्ड, यानी कि 27 का ए हो जाएगा यहाँ पर नेमिंग वर्ड। 28 नंबर क्वेश्चन है, it is a knife fill in the correct adjective, यह एक चाकू है, सही विशेषण चुने। देखिए it is a, यहाँ पर हो जाएगा आपका शार्प नाइफ, यानी कि नुकीला या तीखा चाकू है यह एक, तो इसमें शार्प एक सही विशेषण है। ठीक, 29 नंबर क्वेश्चन है, the sea is blue in this sentence which is an adjective, यानी कि समुद्र नीला है, इस वाक्य में कौन सा एक विशेषण है? तो इसमें दोस्तों जो विशेषण है वो है दोस्तों आपका ब्लू। ठीक, वो इसकी विशेषता को बताता है कि जो सी है यानी समुद्र है वह यहाँ पर उसका कलर यानी कि उसकी विशेषता को बताता है कि वह नीला है। अब देखिए 30 नंबर क्वेश्चन है कि Arjun filled water into a large pot, in this sentence the describing word is. Arjun ने एक बड़े बर्तन में पानी भरा, इस वाक्य में वर्णन करने वाला शब्द क्या है? तो देखिए वर्णन करने वाला जो शब्द है इसमें वह है दोस्तों आपका लार्ज, यानी कि लार्ज पार्ट, यानी कि पार्ट की विशेषता बता रहा है ये आपका कि बड़ा है, तो इसमें डिस्क्राइबिंग वर्ड कौन सा हो जाएगा आपका, लार्ज। 31 नंबर क्वेश्चन है, the punctuation is in a sentence makes the meaning to understand. वाक्य में विराम चिन्ह से अर्थ समझने में आता है। तो ये रहता है दोस्तों, वाक्य में विराम चिन्ह से अर्थ होता है, तो वाक्य में अगर विराम चिन्ह लग जाता है तो उससे अर्थ को समझने में क्या होता है, यहाँ पर साफ रहता है, यानी कि 31 के यहाँ पर क्लियर यानी कि साफ रहता है। ठीक, तो वाक्य में विराम चिन्ह के अर्थ साफ समझ में आते हैं। ठीक, तो अगर वाक्य में अगर विराम चिन्ह लगा है तो उसका कहने का मतलब क्या है वह जल्दी से समझ में आ जाता है, तो क्लियर हो जाएगा यानी कि साफ। तो पंक्चुएशन सही लगाने से सेंटेंस जो होता है अच्छे से समझ में आ जाता है। 32 नंबर क्वेश्चन है, the beginning of a sentence should start with which letter. वाक्य की शुरुआत किस अक्षर से होनी चाहिए? तो देखिए वाक्य की जो शुरुआत होनी चाहिए दोस्तों वह होना चाहिए आपका कैपिटल। ठीक, यानी कि वाक्य की शुरुआत बड़े अक्षर से होनी चाहिए, कैपिटल लेटर से होनी चाहिए। यहाँ पर राजधानी नहीं होगा, कैपिटल लेटर से होनी चाहिए। 33 नंबर क्वेश्चन है कि comma is used to show a within the sentence. वाक्य में किसको दर्शाने के लिए अल्प विराम को प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर देखिए ब्रेक तोड़ने के लिए हम लोग अल्प विराम को प्रयोग करते हैं। 34 नंबर क्वेश्चन है कि Sita wanted to ask Neena about her summer plan, choose the correct answer. Sita Neena से अपनी ग्रीष्मकालीन योजना के बारे में पूछना चाहती थी, सही उत्तर का चयन करें। तो देखिए सीता नीना से उसकी ग्रीष्मकालीन योजना के बारे में पूछना चाहती थी, सही उत्तर इसमें दोस्तों जो होगा आपका वो होगा आपका कि Neena what is your summer plan, Neena आपकी ग्रीष्मकालीन योजना क्या है। 35 नंबर क्वेश्चन है, add comma where your it is necessary after the meeting we will go out. जहां आवश्यक हो वहां अल्प विराम लगाएं, बैठक के बाद हम बाहर जाएंगे। तो यहाँ पर आएगा आपका दोस्तों कि after the meeting we will go out, बैठक के बाद हम बाहर निकलेंगे। अब देखिए यहाँ पर 36 नंबर क्वेश्चन का है सेंटेंस are, वाक्य क्या है। तो देखिए दोस्तों जो वाक्य रहता है ये रहता है आपका group of words with complete meaning, पूर्ण अर्थ वाले शब्दों का समूह होता है। 37 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, a declarative sentence tell us some information और explanation, it ends with. घोषणात्मक वाक्य में कुछ जानकारी या स्पष्टीकरण बताता है। यह किसके साथ समाप्त होता है? तो ये समाप्त होता है दोस्तों आपका फुल स्टॉप यानी कि पूर्ण विराम के साथ। 38 number question, an exclamatory sentence end with the, विस्मयादिबोधक वाक्य किसके साथ समाप्त होता है? तो देखिए विस्मयादिबोधक वाक्य जो रहता है ये जो समाप्त होता है दोस्तों आपका एक्सक्लेमेटरी मार्क यानी कि विस्मयादिबोधक चिन्ह के साथ समाप्त होता है। 39 number question, wow the flowers in the park are beautiful, this is a which type of sentence. वह वाव पार्क में फूल सुंदर है, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो यह है दोस्तों आपका एक्सक्लेमेटरी वाक्य है, विस्मयादिबोधक वाक्य। यहाँ पर देखिए जो चिन्ह होता है विस्मयादिबोधक वाक्य का रहता है। The police were questioning about his crime, what type of sentence is it. Police उसके अपराध के बारे में पूछताछ कर रही थी, यह किस प्रकार का वाक्य है? तो देखिए ये जो वाक्य है आपका, ये है आपका दोस्तों डिक्लेरेटिव यानी कि घोषणात्मक वाक्य है। 41 नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है, कह रहा है यहाँ पर एवरी कंप्लीट सेंटेंस हैज, प्रत्येक पूर्ण वाक्य में क्या होता है? तो देखिए प्रत्येक पूर्ण वाक्य में दोस्तों यहाँ पर होता है आपका तीन भाग होता है। 41 के यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 42 नंबर क्वेश्चन है, the is what or whom a sentence is about, वह है जो वाक्य के बारे में किसके वाक्य किसके बारे में बताता है? तो देखिए व्हाट और हुम जो होता है किसी सेंटेंस में या किसके बारे में बताता है। देखिए व्हाट और हुम जो होता है दोस्तों ये बताता है दोस्तों आपका सब्जेक्ट के बारे में यानी कि विषय के बारे में बताता है। 43 नंबर क्वेश्चन है, the correct order for a sentence is, वाक्य का सही क्रम क्या है? तो देखिए वाक्य का जो सही क्रम होता है वो रहता है आपका सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट वर्ब और ऑब्जेक्ट हो जाएगा। 44 नंबर क्वेश्चन है कि Radha has learned how to write a sentence which is the subject in this sentence. Radha ने वाक्य लिखना सीख लिया है, इस वाक्य में विषय कौन सा है? तो ये है दोस्तों आपका राधा। राधा हमारा यहाँ पर सब्जेक्ट है। ठीक। 45 नंबर क्वेश्चन है, चूज the correct sentence, सही वाक्य का चयन करें। तो यहाँ पर देखिए जो सही वाक्य है वो है the cat runs on the road, बिल्ली सड़क पर दौड़ती है। 46 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है the most effective way to get information is by, जानकारी प्राप्त करने का सबसे प्रभावी तरीका क्या है? तो देखिए जानकारी प्राप्त करने का जो सबसे प्रभावी तरीका है वो है आपका रीडिंग यानी कि अध्ययन। 47 नंबर क्वेश्चन है, a poster present information by using, एक पोस्टर किसका उपयोग करके जानकारी प्रस्तुत करता है? तो ये रहता है दोस्तों आपका इमेज एंड कलर, छवियां और रंग का उपयोग करके जानकारी प्रस्तुत करता है। 48 नंबर क्वेश्चन की symbol gives us information through, प्रतीक हमें किसके माध्यम से जानकारी देते हैं? तो ये हमें देते हैं दोस्तों इमेज के माध्यम से। 48 के यहाँ पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 49 नंबर क्वेश्चन है कि yes Bought a big, sorry यहाँ पर Yash bought a bag which had recycle symbol, what should he do when the bag is old. Yash ने एक बैग खरीदा जिस पर रिसाइकल का चिन्ह था। बैग पुराना होने पर उसे क्या करना चाहिए? तो उसे करना चाहिए कि should dispose it in recyclable item, इसे पुनर्चक्रण योग्य वस्तु में निपटाना चाहिए। 50 नंबर क्वेश्चन है कि Raj was driving towards Mysore, on the way he found few arrow marks next to Mysore on the board, what does it suggest. Raj Mysore की ओर गाड़ी चला रहा था, रास्ते में उसे बोर्ड पर मैसूर के बगल में कुछ तीर अंकित मिले, यह क्या सुझाव देते हैं? तो यह सुझाव देता है दोस्तों डायरेक्शन यानी कि दिशा का। तो दोस्तों यहाँ पर ये पांचवा जो चैप्टर है वो कंप्लीट होता है। और वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.